नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Earnest money के बारे में। जी हाँ, Tender filling में मैंने आपको कल सिक्योरिटी deposit के बारे में बताया था, आज Earnest money के बारे में बताऊंगा। ये दो टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जब भी आप टेंडर को फिल करेंगे तो यहाँ पर ये दो टर्म, जो टर्म है वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो कल हमने देखा था सिक्योरिटी deposit के बारे में, तो आज हम देखने वाले हैं Earnest money के बारे में। तो Earnest money जो deposit होता है उस चीज़ को हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि Earnest money deposit होता क्या है। देखो, the amount paid by the contractor along with tender to show his earnest intention of accepting the work is called as earnest money. ठीक है, जब कॉन्ट्रैक्टर, अ, टेंडर को फिल करता है तो टेंडर फिल करते वक्त वो एक अमाउंट पे करता है उसका उस कॉन्ट्रैक्ट, अ, कॉन्ट्रैक्ट में जो इंटरेस्ट है वो दिखाने के लिए। ठीक है, वो उसे काम लेना है, इसमें उस, उसे इंटरेस्ट है और वो उस काम को एक्सेप्ट करना चाहता है, ये दिखाने के लिए वो एक अमाउंट अपने टेंडर के साथ देता है, उसको हम बोलते हैं Earnest money deposit. ठीक है, उसको हम बोलते हैं Earnest money deposit. अब वो अमाउंट कितनी होती है, ठीक है, तो ये डिपेंड करता है आपके एस्टिमेट कॉस्ट ऑफ वर्क के ऊपर। ठीक है, आपका जो भी एस्टिमेट कॉस्ट ऑफ वर्क होगा उसमें से one to two percent cost वो वहाँ पर as a earnest money deposit करता है। ठीक है, और उस deposit मनी के ऊपर उसे कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलने वाला, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अब जो भी मनी उसने deposit किया, अगर मान लीजिए उसका कॉन्ट्रैक्ट एक्सेप्ट हो जाता है, उसका टेंडर जो है वो एक्सेप्ट किया जाता है, तब जब उसे सिक्योरिटी deposit भरना है तो वो Earnest money उस सिक्योरिटी deposit के साथ एडजस्ट किया जाता है। ठीक है, मतलब अगर टेन परसेंट, अ, उसको सिक्योरिटी deposit भरना है, जिसमें से स्टार्टिंग में उसने Earnest money के रूप में अगर टू परसेंट दिया है, तो जब सिक्योरिटी deposit भरना होगा तो वो एक्चुअल में एट परसेंट भरेगा, क्योंकि, अ, फर्स्ट टू परसेंट और ये एट परसेंट मिलकर उसका जो सिक्योरिटी deposit है वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ये आपको नोट डाउन कर लेना चाहिए। अब इसके बाद में और कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कि, अ, जो Earnest money वो भरने वाला है वो Earnest money, अ, पूरी तरह से चला जा सकता है या फिर उसमें से कुछ पार्ट, अ, चला जा सकता है, वो, वो किस कंडीशन में। ठीक है, अगर कॉन्ट्रैक्टर की तरफ से काम को शुरू करने में देरी हो गई है या फिर कॉन्ट्रैक्टर ने का-, काम को निगलेक्ट कर दिया है शुरू करने से, तो उन कंडीशन में उसमें उसने जो Earnest money deposit किया था वो पूरी तरह से उसका चला जाएगा, उसे वापस रिफंड नहीं मिलेगा। ठीक है, अब ये तो बात हो गई कि उस, अ, उसको कॉन्ट्रैक्ट मिलने के बाद, लेकिन उसका जो टेंडर है वो एक्सेप्ट ही नहीं हुआ तब क्या होगा। ठीक है, और उस, उस उन कंडीशन में उसे वो Earnest money है जो रिटर्न मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो देखो, अगर टेंडर भरते वक्त उसने अर्लीस्ट इंटरेस्ट इंटरेस्ट दिखाने के लिए जो Earnest money deposit किया था, उस मनी को डिपॉजिट करने के बाद अगर उसका टेंडर एक्सेप्ट नहीं होता है तो वो जो Earnest money उसने डिपॉजिट किया था उसको रिफंड किया जाता है, ठीक है। और उसको जो रिफंड मिलता है वो चलन के स्वरूप में उसको वो Earnest money है जो उसको रिफंड किया जाता है, ठीक है। तो ये है Earnest money की concept. Earnest money अगर एक्स, टेंडर एक्सेप्ट नहीं होता है तो रिटर्न मिलता है, लेकिन एक्सेप्ट होने के बाद अगर वो आ, काम को एग्जीक्यूट करने में उस, उसको वो निगलेक्ट कर देता है तो उस, उन कंडीशन में उसका Earnest money चला जा सकता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो यही था Earnest money के ऊपर। मैंने कल बताया था सिक्योरिटी deposit के बारे में और आज Earnest money के बारे में। ये दो टर्म्स इंपॉर्टेंट है, जब भी आप टेंडर को फिल करेंगे ये आपको पता होनी चाहिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो लग-, अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। जय हिंद।